Hello everyone NK education channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। BPSC TRE 3.0 बिहार शिक्षक बहाली फ़ेज़ थ्री को लेकर शिक्षा विभाग एक्शन में है, जिसमें बीपीएससी के जो थ्री पॉइंट ज़ीरो था, जिसके आने की संभावना अगस्त में थी, लेकिन अब फरवरी में ही उसका विज्ञापन आ जाएगा और मार्च में आपकी परीक्षा हो जाएगी। कितने पर यह तीसरे फ़ेज़ की भर्तियाँ होंगी, उसकी सभी क्लैरिफिकेशन उनका हो चुका है, यानी पैंसठ से अड़सठ हज़ार सीटों पर आपकी बहाली होने वाली है। इसमें अधिकारियों से रिक्तियाँ मांगी गई थी और इसमें एक खुशखबरी आपके लिए बता दें कि जिस वर्ग में भी आप अप्लाई करना चाहते हैं, चाहे वर्ग आप one to five, six to eight या इलेवन ट्वेल्व में जिन भी वर्ग में आप अप्लाई करना चाहते हैं, उन सभी में रिक्तियाँ बढ़ गई हैं, क्योंकि जो रिक्तियाँ मांगी गई थी डीओज से, वो रिक्तियाँ भेज दी गई हैं डीओज द्वारा, जिसमें तीसरे फ़ेज़ में लगभग पैंसठ से अड़सठ हज़ार सीटों पर निकलेगी बहाली। आज शाम तक सभी डीओ भेज देंगे रिक्तियाँ। दूसरे फ़ेज़ की बची हुई लगभग अट्ठाईस हज़ार सीटें होंगी, इन्हीं में मर्ज कर दी जाएँगी, क्योंकि जो टी आर ई वन और टू से मिलकर बची हुई हैं अट्ठाईस हज़ार के करीब, वो अट्ठाईस हज़ार सीटें इसी रिक्तियों में मर्ज कर दी जाएँगी। सभी रिक्तियाँ मिलने के बाद होगी महत्वपूर्ण बैठक। बीपी बीपीएससी और शिक्षा विभाग के बीच जल्द बैठक 15 फरवरी तक हर हाल में जारी होगा विज्ञापन। यहाँ पर उन्होंने कहा है कि 15 फरवरी तक विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा, यानी कि लोकसभा इलेक्शन से पहले आपको यह पूरी प्रक्रिया पूर्ण होती हुई नजर आ जाएगी। बैठक में विज्ञापन की रूपरेखा, शर्तें होंगी तय, प्राइमरी से लेकर प्लस टू तक जारी होगा विज्ञापन और 10 मार्च के बाद कभी भी हो सकती है थर्ड फ़ेज़ की परीक्षा। यानी डेट जो संभावित है, टेंटेटिव डेट निकाल दी गई है, जिसमें 10 मार्च के आसपास आपकी थर्ड फ़ेज़ की परीक्षा होने की पूर्ण संभावना है। सवाल है कि फ़ेज़ टू के तहत सप्लीमेंट्री रिजल्ट क्यों नहीं हुआ जारी? कम से कम चौदह हजार सात सौ बासठ पदों पर तो विभाग रिजल्ट जारी करे। आखिर तीसरे फ़ेज़ में इन सीटों को ऐड करने की क्या ज़रूरत है? यानी जो BPSC TRE टू है उसका सप्लीमेंट्री रिजल्ट नहीं निकाला जा, जा रहा है, जिसको लेकर सभी अभ्यर्थी हैं, स्टूडेंट हैं, वो धरना प्रदर्शन भी कर रहे हैं। लेकिन क्या सप्लीमेंट्री रिजल्ट निकाला जाएगा या नहीं निकाला जाएगा, क्योंकि ये बात सामने आ रही है कि जो तीसरा फ़ेज़ की बहाली है उसी में ही सारी रिक्तियों को भरने का इन सब का विचार बन रहा है। सप्लीमेंट्री रिजल्ट के बारे में अभी तक किसी ने कोई पुष्टि नहीं की है, तो फिलहाल अभी सप्लीमेंट्री रिजल्ट के बारे में नहीं कह सकते। लेकिन फ़ेज़ थ्री के लिए बहुत चीज़ें क्लियर हो गई हैं, जिसमें आप देखेंगे कि तीसरे चरण की बहाली के लिए शिक्षक नियुक्ति के पहले चरण और दूसरे चरण में शिक्षकों की नियुक्ति के बाद सरकारी विद्यालयों में 20 से पच्चीस हजार शिक्षकों के पद खाली रह गए हैं, ऐसा शिक्षा विभाग का आकलन है। इसके मद्देनजर राज्य के प्रारंभिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों में शिक्षक पद की वास्तविक रिक्तियों के बारे में सभी जिलों से दो दिन के अंदर जानकारी मांगी गई है। केवल दो दिन का समय दिया गया है, तो इसमें ये जनवरी के लास्ट तक पूरा हो जाएगा। यह सूचना देने में अनावश्यक रूप से देरी करने वाले जिला शिक्षा पदाधिकारी पर अनुशासनिक कार्रवाई की जाएगी। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर इसको पढ़ने से ही आइडिया आ रहा है कि कितनी सख्ती के साथ इस कार्य को संपन्न कराने पर जोर दिया जा रहा है, जिसके पीछे केवल और केवल एक ही उद्देश्य है कि शिक्षक बहाली को इलेक्शन से पहले किया जाए। तो इसमें कोई भी जिला पदाधिकारी, शिक्षा पदाधिकारी देर नहीं करेगा। अगर उन्होंने दो दिन दिया है तो जिला शिक्षा पदाधिकारी दो दिन तो क्या एक दिन पहले ही उन्होंने रिक्तियां दे दी हैं, तभी हम आपको यह बता पा रहे हैं कि पैंसठ से अड़सठ हजार पर होगी, क्योंकि जिला शिक्षा अधिकारियों ने तुरंत ही रिक्तियां दे दी। और माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव ने मंगलवार को कक्षा एक से पाँच प्राथमिक, कक्षा छः से आठ मध्य, कक्षा नौ से दस माध्यमिक और कक्षा ग्यारह से बारह उच्च माध्यमिक तक के विद्यालयों में शिक्षकों की रिक्तियों के बारे में शिक्षा विभाग के ईमेल आईडी पर सूचना देने का आदेश सभी जिलों को दे दिया है। यानी ऑनलाइन सब काम होगा, तुरंत हो जाएगा, उसमें देरी होगी ही नहीं। तो आज ये इन्होंने भेज भी दिया है सभी डीओज ने। अभी जो खबर मिली है जिसमें ये बताया गया है कि सभी डीओज द्वारा रिक्ति भेज दी गई है। इसी भेजी हुई रिक्तियों के आधार पर ही साठ से पैंसठ हजार पर उन्होंने क्लियर किया है कि आपकी शिक्षक बहाली होनी है। यानी 31 जनवरी तक हर हाल में मांगी गई जानकारी भेज दी गई है और पैंसठ हजार पर आपको ये BPSC TRE 3.0 देखने को मिल सकता है। इसके रिगार्डिंग जैसे कोई नेक्स्ट अपडेट मिलता है हम अपनी वीडियो के माध्यम से आपको तुरंत बताने का प्रयास करेंगे। सो प्लीज़ इसलिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें ताकि नेक्स्ट अपडेट आपको मिलता रहे। तो जैसे ही इसके रिगार्डिंग की अब इसमें मेन चीज़ क्या रह गई है, अब हमें ये क्लियर होगा कि इतने पदों पर ये वैकेंसी निकालेंगे। अब हमें देखना ये होगा कि वन टू फाइव में कितनी निकालेंगे, सिक्स टू एट में कितनी निकालेंगे, नाइन टू टेन में कितनी निकालेंगे और ग्यारह इलेवन में कितनी निकालेंगे। इन सब का ब्यौरा हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे, क्योंकि एक साथ वीडियो में इन सबको इंक्लूड कर दे तो मेन जो चीज़ रहती है, जो उद्देश्य होता है वो भटक जाता है। हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में पूरा वर्ग वाइज कितनी वैकेंसी है सब्जेक्ट वाइज आपके साथ शेयर करेंगे। तो प्लीज़ बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ। वीडियो को अंत तक देखने के लिए thank you and thanks for watching.